कि योग कॉल इज ओन्वेट प्लीज से ओन्लाइन आपका कॉल प्रतीक शाने है स्वित्या लाइन पे बरे रहें आपनार कॉल की प्रतीक खाया खे उनक्रव पुरे नाइन इधा कि अलो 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 व्क्राइब कर दांद जी कॉन भाई और फोन है ज्रॉत ने फोन बोलाओ आपको फोन आया जा था अ यहां हां हाँ हां मैं यह ना आपके जोहर से पहले जोहर से पहले मुझे बात हुई आपका अच्छा अगला जाली दे रहा था, मगर आप भी तुसमें कुछ गलत अल्फाज यूद कीए मैं कलकडा के भी बोला हूँ मुफ्ती कैसर रजा मुझे नंबर नहीं दिये, कुछ दोस्त मुझे नंबर दिया कुछ बात होई कलकडा के, हम तो बोला ऐसा ऐसा अगले दाली से बात नहीं दिया जाता है क्योंकि जब अगला इलीन से बात करें तो इलीन से ही जबाब दो तो फिर हम उसके बोले कि ठीके मुझे नंबर दो, हम बात करेंगे तो क्या वज़ा है कि अगला पैदा हो रहा है जो आप बोले, पातिया, जुरूद, वसलाम, माजरार पे जाना क्या जाना हराम है मजार पर? तो जाना को मेरे बहुत दूर की बात है मजार को बनाना ही हराम है ना? हाँ यह कहां से? भाई, यह सही मुस्लिम की अधीश है ठीक है किताब अल जनाइश की है, अधीश नंबर 970 अल्ला की नभी ने फर्माया कि कबरों को चूना ना लगाओ, उसको पक्का ना करो और उसको इमारत तामीर के जाती है उसको मत करो अच्छा हूं बीश तो अब जम मेरे बाई जो कबर है वो कच्छी होती है एक बाई उच्छी हो सकती है उसको पक्का बनाना यह हराम है नगी पक्का बनाना हराम है तो वहां जाना भी तो हराम होगा नइसे लीवक ASMR जब पक्ता बनाना हराम है तो जाना हराम ये दो बात आ जा रहे ना दो बात आ जा रहे यहां के एक दो बात आ जा रहे आपके यहां के मेरे पास तो सुने ना मेरे पास अधित उसलाल दलीन नहीं है मुझे जाथ मेद हम लिए के तरहें। प्रभ एक शवाय। ख़ुद्ध ये वफ़ाद के बात तीन दिन के बास एक शवाय। गए गए ख़ुद्ध सल्हूहावद्ध के कबर अनवर के पाथ रूर होकर भामां खाएथ रूर होकर या रसूल आला मेरी मख्षिरत पर आईए या रसूल आला मेरी मख्षिरत पर आईए तो कि आगो गलत था वहाँ पर जाना आ ये भी है ना कि अल्ला ताला कुछ पर्माता है कि जब तुम अपने जूलम करो तो हुदूर के आगे खड़े हो जाएंगा जाये तो होगा मेरे मे थोड़ा तर देख रहें। ठीक हैं। और एक बात बोलें। कि आप बोलें पर यहीं वर्ड कि फाटिया के तालुग से बोलें। यहीं बोलें। हराम है। तो नहीं मिल लाए भी मगर इंशाला हम आपको देंगे इनकाला बात इस तालूप से भी बतायते हैं आप कि यह हराम है तो ही हराम है भाई वेकि अभी आपने कहा कि अल्ला के नभी के इंतिकाल के बाद एक कोई मतलब भाई साहब ही होते हैं वल्ला के नभी की कबरे पर आते हैं और रोते हैं और कैसे हैं कि हम मज़र हमको माफ करवा दीजिए ऐसी दुनिया में एक भी हदीश मौजूद नहीं है ठीक हैं? तो हम इसलिए हम बोले क्या हवाला भी मेरे पास नहीं है जी जी आप मेरे बाई आराम इसको देख लीजेगा दुनिया की किसी सही हदीश की मेरे बाई किताब में यह हदीश ही मौजूद नहीं है ठीक है इंशालला हम उसको देखें हैं और आपको बताएंगे और दुसरा जो आपने कुरान की आयत बताई है कि जिन लोगों ने अपनी जो मतलब जो जान है ठीक है नफस है उसके ओपर जल्म कर दिया अत्याचार कर दिया तो उन्हें चाहिए कि वो नभी के पास जाएं तो इसका माना आपने क्या लिया, कि अल्ला के नभी से मदद मांगें? मदद नहीं, या रसूल अल्ला मेरे लिए दुआ फरमाईए तो आपके लिए नहीं पूरी उम्मत के लिए आपने दुआ करके इस दुनिया से चले गया है अब एक एक आदमी उनसे कहें, या रसूल अल्ला मेरे लिए दुआ कीजिए, तो आल्ला के नभी को इतना टाइम ठोड़ी ना है क्या कर रहे हैं, इतना टाइम, अल्ला टाला उन्हें वो कुवत दिया है कि हर इंसान का बात सुनके, अल्ला टाला वो कुवत उनको दिया है बाइस कहा कुवर्त दिया इता हो अब आपका नाम क्या तोड़ा बात नाम बताएज़ कोई नाम क्या कोई अचाल कोई डालना है मेरा नाम है जहागीर जी जहागीर हाँ देखे जहागीर भाई मामला सलम ये है कि अल्ला के नबी जब से इस दुनिया में हायात थे जाहरी तो पर तो सहाबा एकराम अल्ला के नबी के वसीले से दुआ करते थे लेकिन इंतिकाल के बाद वफात के बाद इस दुनिया से जाने के बाद कोई वसीला साथ इस नहीं है अच्छा ठीक है अजरत ये जो है ना मौदू के पुछ आपके जो आकाइट के हैं लोग कहते हैं इमाम साथ दलील भी दिये थी ये लोग इस पेस नहीं दिया कौन इमाम साथ? आपके लोग कुछ है वह हम कहते हो रहे हमें हमें कुरान की एक आयत पेश कर दिजिए एक अल्ला की नभी की अधिस पेश कर दिजिए हम इंशालला तौबा करने को तयार है हमें कोई दुश्मनी तोड़ी ना है किसी से बाई हम पहले बरिल्वी थे अगर कोई में कुरान अधिस मेरे बाई दे देगा हम वापक बरिल्वी बच्चा हुआ है और बता रहे हैं कि मजार पे खुराफ़ाद भी होता है ठीक है? उसका एक्तला पंदी है उसका एक्तला पंदी है कि खुराफ़ाद भी हरात हराम और नजाई दे और बोले फातिया के उपर भी हरा वो बात नहीं है दरगा मजार पे जा क्यों रहे हैं ये आप लोग फत्वा दीजें ना कि जो भी मतलब बरिल्वी दरगा मजार रास्ताने पे जाएगा वहाँ जाना ही गलत नहीं तो मस्दिद जाईए अबादत का जाईए जहां गडर एनला हम आप जाईए ना आ आधिनिया लिए जाते हैं तो खाली मज्जज जाए जर्गामज अब अब निया तो आप भी ना जाईये कि तुम्हें को टुम्हें आकरत यादा है घर के तुछ तो तो कबरों प्रशेट कर जर्गामज़ रास्ताने पिना जाईये तो जाएए ना लेकिन अगर माबाप मेरे भाई दर्गा आपने बना दिये और वहाँ पे लोग आना स्टार्ट कर दिये हैं किया है जारत करने चले आपने माबाप की कबर भी न जाएए तो माबाप की कबर पर जाएए ना कौन रोक रहा है हाँ लीकिन जो बाकी पीर बाबा हैं वो कौन से आपके माँ बाब हैं जो आप 24 विंटा पढ़े रहते हैं सुने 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 ना कौन पढ़े रहता है अरे बड़े भी लो सुने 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 सु मेरे प्यारे भाई माबाप का अगर इंतकाल हो जाए आप बेशक उनकी कबरे पर जाए ताकि आपको भी आक्सात यादा आए उनके लिए दूआ कीजिए उसकी बात हम नहीं कर रहे हैं बात हो रही है दरगा मजार आस्ताने की अब उसके बात करने के उसके बात हम देखिए मेरा कहना का मतलब यह कि दुनिया वर की गोल गोल बाते करने से फैदा नहीं में मुद्रे पर हतौरा मारिये कि दरगा मजार आस्ताना यहां पर जाना थी कि घुमना टैलना जारत की निय किताबुल अलम्भिया हदिस नमर सबें एक्सनाइब और वजी सल्वाइडी वसल्म इस ताहदी के घर गए वहाँ पे दावत मिला था अधिस ताहदी गए जिनके घर पे गए उन्हों ने चंद रोटी हाजिरे सिगनत की और वजी सल्लम फर्माएं कि इनके सुक्रे किया गए और कुछ वजी पढ़ें वजी क्या नाजी दोता था कुरान की आया हम लोग क्या परते हैं अपने घर से परते हैं आप ये बता दिए हैं कि या बताते है हम लोग अपना घर का कोई इस वर्ड परते हैं या कुरान पर देंगे हैं कौन से अधीस आपने बताई शाजी बुखारी किताबुल अल-अम्डियाख अधीस 789 अभी हम सुनने रहें एक मुरुकी ज़िए अभी बता रहें उस अधीस में फातिया देना है कि अब अब्दुर्रह्मान के खारिस ने खबर दी कि उन्होंने अभु ख्र Moyरा रदियाला अभुसित MegAm innovator अभी हमिस्थेल, इस विए रहें बताई आफ फिर जब दूसरे सजड़े के लिए जोगते तब तक्वीर कहते और जब सजड़े से सर उठाते तब भी तक्वीर कहते इसी तरह आप तमाम नमाज पूरी कर लेते थे आदा-ए-हूला से उचने पर भी तक्वीर कहते थे इस हदीस में अब्दुल्ला बिन सौलिह ने लेस के वास्ते से बजाए रब्बना लकल हम्द के रब्बना लकल हम्द नपी किया है रब्बना लकल हम्द कहे या रब्बना लकल हम्द वाओ के साथ हर दो तरीके से दुरुस्त है सही बुखारी हदीस नमर 789 इसमें तो भाई काहीं नहीं है, चाही बुखारी हदीश संबर 799, आप क्या सुनाएं हमको? आपको मेरे भाई जो आपने हवाला दिया है, बुकारी शरीफ का, अधीश का नंबर 789, वो मैंने आपको सुनाई है, उसमें तो यहाँ पर कहीं है, आप मुझे तक्रीम दूना रहे हैं, यह तक्रीम नहीं है, यह अधीश का तर्जुमा है, इसलाम 360 जो मेरे भाई एप है, उसमें हदीश का मैंने तर्जुमा आपको सुना दिया है, नहीं हम वो नहीं मानेगे, हम लीखत मानेगे, तो भाई मापका हवाला इसे कैसे मानने जूटा हवाला भाई, वतलब आप लुका सब्सक्रा पैतरा क्या रहता है, बुखारी का नाम लेखे, कोई भी हदीश और रही बात आपने जो कहा कि अल्ला के नभी ने खाना सामने रखके फातिया पड़ी, वो फातिया नहीं पड़ी, वो अल्ला सुबानों टाला से खाने के लिए बरकत की, अल्ला सुबानों टाला से दुआ की, और वो दुआ अल्ला के नभी की एक हास थी, अगर ये उम्म तो अल्ला के नभी सहाबा एक्राम से बताते हैं, आप कभी खाना सामने आए तो तुम भी ऐसा इसा पढ़ना, कैसा आपको बताया? तो इल्म नहीं सहाबा को नहीं बताया है, मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए अल्ला के नभी के दौर में एक बार क्या हुआ? तो जो हमारी सवारिया है, वो कम पढ़ जाएंगी, तो अल्ला के नभी ने कहा, ठीक है, सब लोग अपना अपना खाना लेकिया हो, तो सारा खाना एक जगा हिकट्टा किया गया, और अल्ला के नभी ने अल्ला सुबानो ताला से दुआ की, और खाने में इतनी बरकत हुई कि सबने पेट भर-भर के खाना खाया, उस हदीश में ये नहीं है, कि अल्ला के नभी ने फातिया दी, या क्या पढ़ा, आपने कौन सी आयत पढ़ी, कौन सी सूरा पढ़ा, और अगर ये अमल उम्मत के लिए खास होता, तो अल्ला के नभी सहाबा से बताते हैं, कि ऐ सहाबा है, दलील के साथ, कि ये गलत है, नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर चीज में दलील जब हमको मिलना चाहिए, तो ये भी चीज में मिले गाई, हलो, हाँ बोलो ना भाई, हां तो हम च्या बोला, हम आप से रधे मतलब सब्कों नहीं ज़ारें, हम आप तक ये थे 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 बत्तिनी जी भाई हम नहीं कर रहे हैं, हम भी बहुत इस्राह की नियाथ से बात कर रहे हैं, एक बुस्ताना अंदाज में, ठीक है, और आप हमारे माश्यालला अधनला भाईो, दिनी भाईो, मत्य भाईो, बास जो इल्म इकतलाफ है, इल्म इकतलाफ को मेरे बाई इल्म की रोश्मी में दूर करना चाहिए ची के तुर्व अधनला को जैसे आप बोलें, वो नहीं किसी को बिदयाग और स्पिर के नहीं बतते हैं देखें आप बने जो समझा है और आपको बताते हैं अधनला उल्म तो मत्या है स्थी क्या है मगा बाबा से माने नहीं है उनका निजरिया लगा के दुआ अल्दा से ही माने हो जी जी बोली है वही बोले क्या यह जलत है भाई थोड़ा जोर से बोली आवाज साफ नहीं आ रही आपकी हालो हाँ भाई जोर से बोली है वाज साफ नहीं आ रही आपकी अच्छा हम काड़े कर रहे हैं रही आगे बोली है हम बोल रहे हैं कि कोई मजार को कोई मजार को नहीं बोखे जो हकीशत में अल्ला के नेग बंदे बूजरे हैं उनके मजार बे जा रहे हैं तो धौड हम अल्ला पर ही मांग रहे हैं जैंक आट यह भी है कि अल्ल ते दूड है घर क्या बैठकर बी मांग सकते हैं मगर वहां जाके मंगेऊ ऐसा होना चैजिए मजार के न आ जाएन लगे भाखेशिक घारे ही दुजा से दूहाहें का हराम है या नाकाईस है अबिजाफ है नहीwn जा कि आ श१ evaluation मजार से दुजा मांग ना semi iam बोलिया? बोल विए ऐसको बाई मामला असल में ये है ना कि आप लोग जो अमल करते हो ना वो कुरान से साथी ते ना हदीस से साथी थे ना अमलेस हाबाज थे और ना आपकी इमाम अबु भू अब हनिफा से साथी है बेसे में एंज कई तो आप लोगों कहते हुए हम नहीं वो साबित हैं हो फहा है हमामों को मानते हैं हमाग की तरह नहीं है दो तो चारो हगप हैं तो चारो को माने ना लिen वय तो यहां तो यह कैसा हगप रहां बाइदे हैं अब प्याने की जिन्दिकी यानि यह बाकी के जो तीन से क्या मतलब वो गलत है नहीं गलत नहीं अगर उन्से भी कौल मिलना है हमको उसको भी एक्टप करें यह तो नहीं उनका कौल का गलत है मेरे मारे मतलब फाइब गया है तब शेयर के अज सऑब आज तक इमा माली की कहुंसी बात मनें है मानिया जाख को मगर्वी आप अन्न अब महनय को ही करते है तो यही आप यह कह बायों मैसे एक इमाम बरह đấyख है कि यह कुई क। 새 से से चारों कर ना स्वार हम मैं अगर कह रहाए। कि, मेरे माबाप भाई तूर दोनों अच्छे हैं छारो में से जिसकी बात भी मेरे बेश किताब उस्ट से ज्यादा करीब होगी, हम उसकी बात को लेंगे, हम किसी एक इमाम को नहीं follow करेंगे, एक क्यों follow करेंगे, तो सब को करेंगे, बनना इतको को को करेंगे, आपूनिस्वा जाद इल्म उनिवा पाना किया इमाम से सब्सक्राइब भहुत नाकिżej आपानीफी को नीवाजित तलु सुभु तोना कुझा, नाना कुझा ह शाच आपूनिवा और ने शाच की वह जद़ मुत शाच यहाँ शी करें दोफ सम्लाना कि कि ख़या हैं। आपने बच्चों को दो साल दूत पिलाएं, और इमाम अबु अनिफा रहिम उल्ला का फत्वा है कि धाई साल दूत पिलाएं, अब बदाये कौन सा इल्म था? इमाम अबु अनिफा रहिम उल्ला के नज्जीक जो मदीना है, भाई वो उसमें दाखिल नहीं है, हरम में, जबकि आज तमाम हन्पी लोग मानते हैं कि जो मदीना है, भाई वो दाखिल हरम के अंदर, लेकिन आपके इमाम का नहीं मनना है, इमाम अबु अनिफा रहिम उल्ला हैं एक्ष्ट्रा छे रोजे अगर उनको रखता है तो उसके पिछले एक साल के जो भी उसके होते हैं गुना अल्ला सुभानों ताला माफ कर देता है इमाम अभू अनिपा रही उसके नजीग बचों का अकीका होता है अकीका करना भाई ये अमल यो था वाई ये विद्धध Whoo विधर था और 487 अल्ला के नभी के हदीशे लेके आए जो इमाम अबुआ अनिफा रहीम उल्ला का कॉल अलग कहता है और अल्ला के नभी की जो हदीशें वो अलग कहती है यह कोई बाप हमने नहीं बादा है कि बड़े एले सुनने सिटुवाइज बड़े मौद सीन है इमाम इबने अभी शेबा रहीम उल्ला उन्होंने बाप बंदा थोड़ा सा मेरा एक बास होने ना हां भूली ना इमाम अबुआ अनिफा रहीम उल्ला के नजदीक भाई आप जाके खोल के देखिए हिदाया में ल अभीती नहीं है ये काम बिदत है इमाम अबुआ रहीम उल्ला के नजदीक और इमाम अबुआ रहीम उल्ला के नजदीक जो लोग कबरों पर जाते हैं मजारों पर जाते हैं अस्तानों पर जाते हैं उनके नजदीक ऐसा करने वाला शक्त वो जाहिल है गुमरा है आप खु जो जिन्दा हैं और जो मुर्दें, वो बराबर नहीं हो चकते, اور तुम उनको नहीं सुना सकते जो कबरों हैं, तो तो अलहम्दोल्लाइ इमाम अबौनियप हारेम उलला का का आफी मामलों में जो अकीदा था, वो बहुत अच्छा था, और आप अलम्दूल्ल्ला एले सुन्नत थे, एले हदीश से, तो आप का एक लिए हन्फी बने वे हो? आप मेरा WhatsApp नम्बर ले लिए, आप जो जो बोलें ना उसका एक email मुट देगे, ठीक है? अम उसके मिला करें, आप मेरा WhatsApp ले लिए WhatsApp नम्बर, और जो जो हवाला दिए, लिए क्वेम्द करें, आम उसको package करें. तो आप अगर इतने बड़े हन्फी हैं, इमाम साब को मानने वाले हैं, आप भी अराम से एक तांग पित अपनी नमाज पड़ो अरे हरम तो छोड़िये, खाने काहबा के अंदर, इमाम अभु अनिफा रहिम उल्ला ने दो रकाते नमाज ऐसी पड़ी कि एक तांग पे खड़े होके आदा कुरान, और दूसरे तांग पे खड़े होके आदा कुरान, आदा कुरान पड़े हैं, तो भाईया ये एक तांग नमाज पानला ये क्या मतलब कोई तमासा हो रहा है, शरकस हो रहा है, तपस्तिया हो रही है, क्या हो रही है? तो जाके अपने मुफ्ती कैसल रजा से पूछो ना, उन्होंने तो फिता की किताबे पढ़के मुफ्ती बने होंगे ना, जुर्जय मुक्तार उसकी जिल्द एक सफ़ा नमबर 41 मी लिखा हुआ है, जाके उनके अपना किताब चूगी पढ़ लो, भाई देखो हम देंगे तो कहिदो कि ये तो इंटरनेट का है, ये तो तुम लोग ने चाप किये, तो अपने मसलक की किताबे खोल के देखो, उसमें इंशालला तुमको मिलेगा, तो फिर एई देखे, आगे है ना बस अपने मसलक का, अरे भाई हमारे मसलक का आप कहा से मान लोगे, आप लोग के नज़ीत, उम भाई हैं, उम लोग कुरहन हदीस को मानते नहीं हैं, घ्रातों कि ये तो आप एजी Oui तो आप के नज़ीत, ये तो मोग मिलेखें गुम्रह है ना, तो हमारे हवाले आप कहा से मान लोगे, इसलिए मैंने आपको मेरे भाई हवाला देदिया, आप जाके अपन में मसलग अपनी मज़्जित में जो रखी हुई किताब आप उसमें देतो नहीं वह देखेंगे एक नहीं इतने मेरे भाई बेज देंगे कि आपकी हंतियत पूरी मेरे भाई नंगी हो जाएगी अगर कोई चाहे तो गन पॉइंट के उपर वो कैज़े अपनी बीवी को मतलब भाई छोड़ दो तलाग दे दो और अगर उसने मजबूरी में अपनी जान बजाने के लिए तलाग दे दिया तो भी हो जाती है तलाग आप क्या मुनाफ़ी किसे हैं क्या मजब वलग है क्या आपका हम लोग का तो मजबी इसलाव में हम लोग कि अज़िए अज़िए रखते हैं सलाव लुकूम